आज हमारा देश डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 130वीं जयंती मना रहा है और इसी मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी उन्हें याद किया है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है कि भारत दुनिया में मदर ऑफ डेमोक्रेसी रहा है और इसके साथ ही लोकतंत्र हमारी सभ्यता, हमारे तौर तरीकों और हमारी जीवन पद्धति का एक हिस्सा रहा है। देश भर में बढ़े बढ़ते कोरोना संक्रमण के मामलों को लेकर केंद्र सरकार ने लिया बड़ा फैसला। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक के बीच हुई उच्च स्तरीय बैठक में दसवीं की परीक्षा रद्द करने और बारहवीं की परीक्षा को स्थगित करने का निर्णय लिया गया है। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हुए कोरोना पॉजिटिव। इसकी जानकारी उन्होंने ट्वीट कर दी है। साथ ही उन्होंने ट्वीट कर कहा कि शुरुआती लक्षण दिखने पर ही मैंने कोविड की जांच कराई और मेरी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने 17 अप्रैल को होने वाले पांचवें चरण के मतदान से पहले आज यानी बुधवार को कूचबिहार के सीतकुचली में माथभागा में का दौरा किया है और इस दौरान ममता बनर्जी ने यहां पर सीआईएसएफ की गोलीबारी में मारे गए लोगों के परिवारों से मुलाकात की। पश्चिम बंगाल में चुनावी संग्राम में बयानबाजी तेज हो गई है। इसी क्रम में बुधवार को भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा ने तृणमूल कांग्रेस और प्रदेश के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पर जमकर निशाना साधा है। नड्डा ने कहा कि टीएमसी नेता ने कहे अपशब्द, फिर भी ममता दीदी मौन है। उत्तर दिनाजपुर में एक रैली में राहुल गांधी ने कहा कि भाजपा के पास देने के लिए नफरत और हिंसा के अलावा कुछ भी नहीं है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि भाजपा का इरादा पश्चिम बंगाल को बर्बाद और विभाजित कर देने का है। साथ ही आरोप लगाया गया है कि भगवा दल असम और तमिलनाडु में भी यही कर रहा है। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। बता दें कि विगत 11 अप्रैल को वो हरिद्वार कुंभ के कुंभ आए थे और इसके साथ ही उन्होंने कई संतों से मुलाकात की थी। उस दिन शाम को ही अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई थी। राजस्थान में भी कोरोना के मामले तेजी के साथ बढ़ रहे हैं और ऐसे में सीएम अशोक गहलोत राज्य में लॉकडाउन को लेकर बड़ा फैसला ले सकते हैं। माना यह जा रहा है कि आज से सख्ती बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। पूर्व कैबिनेट मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू आखिरकार पंजाब में अपनी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने की तैयारी में जुट गए हैं। इसका पहला संकेत उन्होंने मंगलवार को बरगाड़ी के गांव में जवाहर सिंह बाला में दिया है। इसके साथ ही उन्होंने कोटकपुरा और बहिबल कला गोलीकांड की एसआईटी जांच रिपोर्ट सार्वजनिक करने की मांग की है। हरियाणा सरकार ने उत्तर प्रदेश के गेहूं और खरीद पर रोक लगा दी है। रात में बड़ी संख्या में गेहूं लेकर जा रहे किसानों को बिड़ौली बॉर्डर पर ही रोक दिया गया और इसे लेकर काफी हंगामा भी किया गया। किसानों ने हरियाणा पुलिस से हाथापाई तक कर दी।
काशी विश्वनाथ मंदिर और अन्नपूर्णा मंदिर में दर्शन के लिए कोरोना की जांच रिपोर्ट के बिना प्रवेश में नहीं मिलेगा। कमिश्नर दीपक अग्रवाल ने बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए ये निर्देश जारी कर दिए हैं। उन्होंने कहा कि जन सामान्य से ये अपील की गई है कि वाराणसी आने से पहले फिलहाल परहेज किया जाए और इसके साथ ही अगर कोई जरूरी कार्य ना हो तो आसपास के जनपदों से लोग वाराणसी ना आए और अपने घरों पर ही रहें। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन ने बुधवार को कहा है कि देश और दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए एक हफ्ते में पहले ही 6000 बेड थे और अब दिल्ली में 13000 से ज्यादा बेड हैं। हम बहुत तेजी के साथ बेड बढ़ा रहे हैं, वेंटिलेटर की कोई कमी नहीं। उड़ीसा में भी कोरोना संक्रमण अपना प्रकोप दिखा रहा है और इसी बीच पूरे जिले में भी तेजी के साथ संक्रमण ने अपने पैर पसारना शुरू कर दिया है। महामारी जगन्नाथ मंदिर तक पहुंच गई है तो वहीं सात शवकों समेत जगन्नाथ मंदिर से जुड़े तेईस लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। इसके बाद ये आशंका जताई जा रही है कि श्रीधाम के कपाट बाहर से आने वाले सभी श्रद्धालुओं के लिए बंद किए जा सकते हैं। अस्पतालों और कब्रिस्तानों के बाहर कतारें बढ़ती जा रही हैं और उत्तर प्रदेश अब कोरोना के संक्रमण के विस्फोट का सामना कर रहा है। ऐसे में सरकार के साथ ही प्रदेश के हर व्यक्ति की यही कोशिश होनी चाहिए कि किसी भी तरह से इस पर काबू पाया जा सके। राजस्थान के सीकर जिले से मेडिकल परीक्षा की तैयारी कर रहे छात्र को हनी ट्रैप में फंसाने का मामला सामने आया है। दरअसल एक युवती ने खुद को इंजीनियरिंग की छात्रा बताते हुए छात्र से जबरन दोस्ती की और फिर वीडियो कॉल पर अश्लील वीडियो बनाकर छात्र से पैसे वसूलने लगी। देश की राजधानी दिल्ली से हैरान करने वाली खबर आई सामने। मंगलवार की देर रात कुट्टू के आटे की रोटी खाने के बाद करीब 800 से ज्यादा 1000 लोगों की तबीयत बिगड़ गई है, जिन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। उनका इलाज किया जा रहा है। देश में स्पुतनिक वी नई वैक्सीन की एंट्री के बाद अब लोगों के घर घर जाकर वैक्सीन लगवाने की तैयारी शुरू कर दी गई है। बता दें, देश की कई कंपनियों ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय से डोर स्टेप वैक्सीनेशन के लिए संपर्क किया है। जयपुर के सरकारी अस्पताल कावंटिया में वैक्सीनेशन चोरी का मामला सामने आया है। बता दें कि कोल्ड स्टोरेज से वैक्सीन सेंटर तक ले जाते समय कोवैक्सीन की बत्तीस वायरल वायल जो हैं वो चोरी हो गई हैं। आपको बता दें, वैक्सीन की एक वायल में दस खुराकें होती हैं। महाराष्ट्र के बुलढाणा जिले में एक गांव में भोज के बाद कोरोना विस्फोट हो गया है, जब कोरोना के अपनी रफ्तार पकड़ ली है और ऐसे में एक भोज में शामिल हुए लोगों में से तिरानवे लोग कोरोना संक्रमित पाए गए हैं। उत्तर प्रदेश के संभल नगर के तुर्तीपुर इलाके मोहल्ले में बुधवार को दोपहर 12 बजे निर्माणाधीन मकान की दीवार भरभराकर गिर गई और इस हादसे में तीन मजदूर मलबे के नीचे दब गए, जिसमें से दो मजदूरों की मौके पर ही मौत हो गई है, जबकि एक मजदूर को गंभीर अवस्था में अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जहां से उसे मुरादाबाद के लिए रेफर कर दिया गया।
राजधानी में कोरोना वायरस के नए मामलों ने रफ्तार पकड़ ली है। बता दें, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि जिस तरह से कनायक अस्पताल के पास शहनाई बैंक्वेट को एक बार फिर से कोविड केयर सेंटर में बदल दिया गया है और यहाँ मरीजों का इलाज शुरू कर दिया गया है। तो वहीं दो दिन पहले दोबारा खुले इस सेंटर में अब तक छियालीस मरीज भर्ती हो चुके हैं। महाराष्ट्र सरकार कामकाजी महिलाओं को बड़ा तोहफा देने जा रही है और इसी बीच मुंबई में बाहर से काम करने के लिए आने वाली महिलाओं की बड़ी समस्या खत्म होने जा रही है। दूर से मुंबई में नौकरी के लिए आने वाली महिलाओं को अब रहने और ठिकाने के लिए भटकना नहीं पड़ेगा। महाराष्ट्र सरकार कामकाजी महिलाओं के लिए एक बड़ा हॉस्टल बनाने जा रही है। मध्य प्रदेश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर का कहर लगातार जारी है। कोरोना संक्रमण के लगातार बढ़ते मामलों से स्वास्थ्य व्यवस्था चरमरा गई है और इसी बीच राज्य में रेमडेसिविर दवा और वैक्सीनेशन के साथ साथ ऑक्सीजन की भारी किल्लत सामने आ रही है। कोरोना वायरस ने एक बार फिर से हाहाकार मचा दिया है। तिहाड़ जेल तक पहुँचा कोरोना संक्रमण, जिसके बाद जेल स्टाफ भी कोरोना संक्रमण की चपेट में आ चुका है, जबकि कई कैदी कोरोना संक्रमित पाए गए हैं और संक्रमण से दो कैदियों की मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश में कोरोना की दूसरी लहर भयानक रूप ले चुकी है। इसके साथ ही इंदौर और भोपाल जैसे बड़े शहरों में संक्रमितों और मौतों की संख्या तेजी के साथ बढ़ रही है। दोनों शहरों के शमशान घाट में जगह कम पड़ गई है। इसके साथ ही इंदौर में तेईस तो भोपाल में सैंतालीस शवों का अंतिम संस्कार किया गया है। रूस ने बुधवार को कहा कि वो पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर हो रहे घटनाक्रमों पर नजर रखे हुए है और उसने ये भी कहा कि भारत और चीन की ओर से अपने अपने सैनिकों को पीछे हटाने के प्रयासों से वो उत्साहित है और इसी साथ ही उन्होंने कहा कि वो दोनों देशों के बीच रचनात्मक वार्ता का प्रोत्साहन देंगे। आईटी सेवा कंपनी इंफोसिस ने चौथी तिमाही के नतीजे जारी कर दिए हैं। वहीं मार्च 2021 तिमाही में कंपनी का कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट दो दशमलव छह फीसदी गिरकर पांच हजार अठहत्तर करोड़ रुपए रहा, जबकि हालाँकि विशेषज्ञों को यह उम्मीद थी कि चौथी तिमाही में इंफोसिस का कंसोलिडेट नेट प्रॉफिट पांच हजार एक सौ सत्तर दशमलव दो करोड़ रुपए रह सकता है। एक्ट्रेस आलिया भट्ट के फैंस बीते दिनों से उनकी फिक्र कर रहे थे क्योंकि ये कोरोना संक्रमित से आलिया भट्ट पॉजिटिव पाई गई थी। तो वहीं एक्ट्रेस भी बीच-बीच में अपना हेल्थ अपडेट और तस्वीरें शेयर करती नजर आई हैं। तो वहीं अब राहत भरी खबर फैंस के लिए सामने आई है, जहां आलिया भट्ट ने कोरोना को मात दे दी है। पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम दुनिया के नंबर वन वनडे बल्लेबाज बन गए हैं। 26 वर्षीय इस उदयमान बल्लेबाज ने विराट कोहली के सिर से ताज छीन लिया है। बता दें जो कि एक हजार दो सौ अट्ठावन दिन से पहले पायदान पर मौजूद थे। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ हाल ही में संपन्न हुई सीरीज में दमदार खेल का बाबर को फायदा मिला है।
रोहित शर्मा इस आईपीएल में मुंबई इंडियंस को लगातार तीसरा और कुल छठा खिताब दिलाना चाहते हैं। साथ ही जब वो मैदान में उतरते हैं तो वो खास एक मिशन के साथ अपने साथ चलते हैं। इसके साथ ही आरसीबी के खिलाफ उद्घाटन मैच में उन्होंने बुलुस गेंडों की प्रजाति को बचाने की अपील की थी और वहीं अब अगले मैच में उन्होंने एक अलग संदेश दिया है।